ये है हमारा Mi 11x और इसके लिए एक अनदर अपडेट आया है HyperOS का, जो कि रन कर रहा है 2.0.110 के ऊपर, जहाँ पे आप मेंटेनर का नेम देख सकते हो। और ये रोम कैसा परफॉर्म करता है, कुछ कमियां हैं या नहीं, क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या नहीं है, उससे रिलेटेड मैं आपको सारी जानकारी यहाँ पे देने वाला हूँ। बस ज़रूरत है आपको लास्ट तक वॉच करने की। वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको रेगुलर मिलते रहे। क्योंकि इसे लंबे टाइम के बाद मैंने वापस कम बैक किया है अपने चैनल के ऊपर, तो आपकी सपोर्ट की नीड है। जब आप लोग व्यूज ही नहीं दे पाओगे, लाइक he नहीं कर पाओगे, तो मुझे फील होगा कि यार फिर से इसे टाटा बाय बाय कहना चाहिए। तो प्लीज़ ऐसा मत करना, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि डायनेमिक वॉलपेपर हमारा प्रॉपर काम करता है, जो कि मैं यहाँ पे यूज कर रखा हूँ एआई का यूज करते हुए। और अनलॉकिंग एनिमेशन भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे स्मूथ रहता है, जो कि पसंद आया। कंट्रोल सेंटर में ज़्यादा मॉडिफिकेशन नहीं है, बिल्कुल ही सिंपल सा रहता है और यहाँ पे कोई भी लैग स्टटर देखने को नहीं मिलता। लेकिन हाँ, जब आप इस रोम को डालोगे तो फर्स्ट डे कम से कम इसे नॉर्मल बेसिक यूज कर लेना, उसके बाद ही इसके अंदर इंप्रूवमेंट दिखाई देगा स्मूथनेस से रिलेटेड, जो कि आप देख सकते हो। और यहाँ पे जियो ट्रू फाइव जी भी आपका काम करता है, तो कोई दिक्कत नहीं आता। अगर हम आते हैं इसके माई डिवाइस के अंदर डिटेल एंड इन्फो में, तो आपको एंड्रॉयड 15 पर रन करता हुआ नजर आएगा, जहाँ पे 4 मंथ का सिक्योरिटी पैच है। और ये हमारा बिल्ड नंबर, हमारे मेंटेनर का नेम, और यहाँ पे आप देख सकते हो कर्नल वगैरह, जो कि प्रीफ का यूज करा गया है। स्मूथनेस ओवरऑल यहाँ पे काफ़ी सही रहता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अगर लैंग्वेज सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे आपको मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट देखने को मिल जाता है, तो आप इसे अपने नेटिव लैंग्वेज में यूज कर सकते हो। बाकी वही कॉमन बेसिक फीचर्स जैसे कि फ्लोटिंग विंडो वगैरह, किड स्पेस वगैरह, मल्टी यूजर वगैरह आपको मिल जाता है। बैटरी के अंदर यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइम का फीचर्स ऐड नहीं करा गया है, ये सब कुछ आपको डिफॉल्ट ही देखने को मिलता है, जो कि मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, होना चाहिए था, एक छोटी सी फीचर्स है, बट क्या करें, ऑफिशियली गायब कर दिया गया है, तो समटाइम मेंटेनर भूल जाते हैं कि भाई ये चीज़ भी ऐड करनी है, ऑफिशियल नहीं दिया गया, तो इसकी वजह से मिस हो जाता है। बाकी फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपके वर्किंग रहते हैं। अनदर यहाँ पे आपको डिस्प्ले के अंदर डार्क मोड की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अमेजन ही शो करता है। तो ये चीज़ एक लोचा वाली है, क्योंकि चाइना में MIUI 14 आया, हाइपर आया, जब से इन्होंने इस चीज़ को फिक्स ही नहीं कराया। इसके पहले हमारा फिक्स देखने को मिलता था MIUI 13, 12 वगैरह तक, लेकिन चाइना ने फिक्स नहीं किया, तो यहाँ पे ऑफिशियली ये गायब है। बाकी ऑटो ब्राइटनेस ओवरऑल सही है, बट ऑटो ब्राइटनेस से रिलेटेड मुझे सम टाइम दिक्कत आया है, जबकि मैनुअल में ऐसा कोई दिक्कत नहीं आया, तो ये चीज़ में भी आपको भी फेस हो सकता है। एडवांस टेक्सचर का ऑप्शन मिल जाता है, एंटी फ्लिकर भी दिया गया है, साथ साथ यहाँ पे 120 का भी ऑप्शन आपको मिलता है, 60 और 90 का भी, तो जो भी आप चाहो यहाँ पे अपने हिसाब से रख सकते हो अगर आपको बैटरी बचाना है तो। अगर बैटरी बचाना है तो यार फ़ोन ही मत यूज करो, फुल बैटरी बचेगा। <laughs> यहाँ पे अगर हम बात करें लॉन्चर की, तो एडवांस वाला लॉन्चर है, जहाँ पे इनहेंस ब्लर, एडवांस टेक्सचर, उसके बाद फोर्स डार्क ब्लर का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी होम स्क्रीन सर्च बार है, double tap to lock screen है, उसके बाद यहाँ पे आपको अनलॉकिंग एनिमेशन मिलता है। आइकन के अंदर डॉक वाला भी ऑप्शन दिया गया है, जो कि आप यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हो अगर आपको ये पसंद आता है तो। मुझे पर्सनली अच्छा नहीं लगता, लेकिन हाँ आईफोन वाली जो वाइब रहती है ना, बहुत लोगों को अच्छा लगता है, तो उनके लिए शायद ये अच्छी चीज़ होगी, बट मैं तो यूज नहीं करता हूँ पर्सनली।
इसके बाद यहाँ पे आपको जो देखने को मिल जाता है रिसेंट स्टाइल वगैरह चेंज करने का ऑप्शन, उसके टैब वगैरह भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, कैसा रखना है कैसा नहीं। और ये सब कुछ करने के बाद एक बार जो आप री स्टार्ट कर दो लॉन्चर को, और आपको सारे चेंज देखने को मिलेंगे जो भी आपने लॉन्चर के अंदर कर रखा होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, है ना। अनदर यहाँ पे आइकन एनिमेशन भी आपको यहाँ पे मिलता है जो कि आपका प्रॉपर काम करता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको मिलता है नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार वगैरह, जहाँ पे वही सारे बेसिक ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। लॉक स्क्रीन के अंदर वही सेम ऑप्शन है। पर्सनलाइज के अंदर इन करते हैं तो यहाँ पे आपको वॉलपेपर में डायनेमिक फीचर्स मिल जाता है, जिनमें से मैंने जो दो वॉलपेपर क्रिएट किए हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो आप जो भी चाहिए वो वॉलपेपर ले सकते हो और क्रिएट कर सकते हो। इसमें ज़्यादा चेंज नहीं है सिवाय आँख पलक झपकने की, और भी कुछ होता तो ज़्यादा बेटर लगता। बाकी हाँ, एओडी के अंदर जो लिमिटेशन रहती है वो यहाँ पे आपको अनलॉक मिलता है, तो आप इसे अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, जो कि ऑफिशियली नहीं मिलता था, है ना। मैं भूल भी गया यार। उसके बाद यहाँ पे वही सारे बेसिक ऑप्शन है, कुछ भी एक्स्ट्रा मॉडिफिकेशन नहीं किया गया, तो काफ़ी हद तक इसे स्टॉक जैसा ही रखा गया है, बस छोटी मोटी चीज़ें यहाँ पे बदली गई है। रही बात कैमरा, तो यहाँ पे कैमरा यूज किया गया है 6.1 का, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। तो यहाँ पे आपको कैमरा से रिलेटेड दिक्कत नहीं आने वाली, प्रॉपर काम कर जाता है, तो ये अच्छी बात है। और इसमें कई सारे एक्स्ट्रा फीचर्स वगैरह भी आपको मिलते हैं 6.1 का, जिसका मैंने डेडिकेटेड वीडियो दिया था कि 6.1 में क्या कुछ ऐड करा गया है कैमरे का। आपने नहीं देखा है तो देख लेना उस वीडियो को। और ये सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको जो नज़र आ जाते हैं, जैसे कि डॉल्बी विजन वगैरह और बाकी अदर ऑप्शंस वगैरह, तो बेनिफिट आप ले पाओगे। सुपर फोल्डर की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वही डबल एक्सेल वगैरह का ऑप्शन, विजेट सपोर्ट आपको चाइना वाला देखने को मिल जाता है, जो कि आप यूज कर सकते हो। साथ साथ सुपर आइकन, जैसे कि मैंने गैलरी का आइकन को चेंज कर रखा है, आप कर पाओगे, विजेट्स ऐड कर पाओगे, तो इसमें दिक्कत नहीं आती। अब रही बात यहाँ पे परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है इस रोम का, तो उसके ऊपर एक नज़र डालते हैं। आपको हल्का फुल्का कहीं कहीं पे स्लो जैसा फील हो रहा होगा, वो फर्स्ट टाइम होता है उस एप्लीकेशन के अंदर या उस चीज़ के अंदर जो कि आपने पहले एक्टिवेट नहीं करा है, यूज नहीं करा है। उसके बाद सब कुछ काफ़ी सही हो जाता है। सबसे पहले बात करते हैं बैटरी ड्रॉप की, तो यहाँ पे आप देखो 79 के बाद मॉर्निंग में आता है 76, जहाँ पे फुल नाइट में 2% का बैटरी ड्रॉप है और टेन आवर्स ट्वेंटी वन मिनट का स्टैंड बाई टाइमिंग, जो कि कह सकते हैं इलेवन आवर्स के आसपास का है। और ये मैं कहूँगा काफ़ी सही स्टैंड बाई जो परसेंटेज है। अनटुटू स्कोर रियली में काफ़ी सही है, हीटिंग कंट्रोल में रहता है, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पे जो हमारा सी पी यू टोटल है 3,21,000 मैक्स और मिनिमम यहाँ पे 2,78,000 है, 89 का परसेंटेज, जो कि काफ़ी अच्छा खासा है। गीकबेंच में यहाँ पे सिंगल थोड़ा डाउन रहता है और मल्टी भी, लेकिन हाँ थोड़ा सा ही दिन के बाद, थोड़ा दिन नहीं कुछ देर के बाद, कुछ टाइम के बाद जब मैं चेक करता हूँ तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट नज़र आ जाता है, यानी जैसे ही हमारा ओएस ऑप्टिमाइज होता है रिजल्ट यहाँ पे बेटर शो करने लग जाता है। बाकी कैमरा वगैरह मैंने यूज किया, सही है। यहाँ पे फोटो स्टोरेज आपको अनलॉक मिल जाता है। बूट लोडर स्पूफ यहाँ पे ऐड किया गया है, यानी कुछ ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो कि बूट लोडर अनलॉक के बाद काम नहीं करते, तो वो चीज़ यहाँ पे आपकी वर्किंग रहेगी क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ ऐड करी गई है, तो ये अच्छी बात है। अनदर यहाँ पे गेमिंग के अंदर आपको अल्ट्रा एक्सट्रीम का ऑप्शन मिल जाता है और एक्सट्रीम प्लस का, जो कि ये भी काफ़ी सही मैं कहूँगा कि आपको देखने को मिलता है। लेकिन अभी जैसे कि ट्वेंटी मई से गूगल ने अपनी पॉलिसी अपडेट की है और जितने भी पुराने रोम थे उन सभी का डिवाइस सर्टिफिकेशन और सेफ्टी नेट वगैरह सब कुछ फेल कर दिया है, जिसकी वजह से दिक्कत आ रही है। और ये चीज़ यहाँ पे भी आपको नोटिस होती है। तो आप इसे फिक्स करना चाहते हो, डिवाइस सर्टिफाइड करना चाहते हो, तो आपको ये चीज़ मैनुअली करना पड़ेगा अपने फ़ोन को रूट करके, जिसका ऑलरेडी नया मेथड आ चुका है, आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा और मैंने भी वीडियो दे दिया है। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये आपको फेल देखने को मिलता है। मे भी कुछ टाइम के बाद ये फिर से फिक्स होने लग जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट, लेकिन अभी ये फेल हो गया है गूगल के वजह से, तो अभी आपको खुद से ये ठीक करना पड़ेगा। ये चीज़ आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम देने वाली है, बाकी सब कुछ यहाँ पे मुझे सही लगा है। अब आपका ओपिनियन मैटर करता है कि आप इसे डालना चाहते हो या नहीं, और डाउनलोड लिंक वगैरह सारा इन्फॉर्मेशन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata and bye bye. Installation वही सिंपल सा ही है, कुछ खास नहीं करना है, wipe flash format and reboot कर देना है। रोम फ्लैश करने के लिए पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको जो लॉन्ग प्रेस करेंगे फ़ोन स्विच ऑफ होने के बाद, जिससे आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा, लाइट अप होगा, तो हम पावर बटन को लीव करेंगे, वॉल्यूम आपको होल्ड रखेंगे, आपके फ़ोन का रिकवरी ओपन हो जाएगा। हमेशा या तो ऑरेंज फॉक्स या टी आप यूज करना, जो भी रिकमेंडेड किया गया है उसी का, कोई डिफरेंट रिकवरी मत यूज करना। जैसे रिकवरी ऑन होता है आप ब्राउज करना, अपने रोम को सिलेक्ट करना और स्वाइप कर देना। स्टार्टिंग में वाइप फॉर्मेट वगैरह मत करना, और मे बी जब भी आप रोम फ्लैश करो तो आपसे कुछ क्वेश्चन पूछा जा सकता है फ्लैशिंग के दौरान कि आपको रूट करना है या नहीं, तो ऐसे में आप वॉल्यूम अप डाउन या पावर बटन का यूज करते हुए कमांड को रन करते जाना, अगर आता है तो, अदरवाइज नॉर्मल फ्लैश होने देना। अगर स्टार्टिंग में फ्लैशिंग में कोई भी एरर आता है तो आप एक बार सिंपल क्या कर लेना, रिबूट टू रिकवरी कर लेना और उसके बाद रोम को दोबारा रीफ्लैश कर देना। सम टाइम रिबूट टू रिकवरी करते समय आपके फ़ोन का रिकवरी है जो वो चेंज हो सकता है, रिप्लेस हो सकता है, तो जो भी नया रिकवरी शो होगा उसी की हेल्प से आप रोम को दोबारा रिफ्लैश करना, और रिफ्लैश जैसे ही कंप्लीट होता है आप रिबूट टू रिकवरी कर लेना अगेन, जैसा कि यहाँ पे मैं कर रहा हूँ, और उसके बाद सिंपल फॉर्मेट कर देना, यस टाइप करके, और रिबूट कर देना। कुछ ही मिनट में आपका फ़ोन है जो ऑन हो जाएगा, उसके बाद आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। बिल्कुल ही सिंपल और ईजी तरीका है और कुछ एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है।